Awesome, so welcome to this video. इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं, सिखाने वाला हूं कि स्टॉक प्राइसेस को किस तरीके से प्रेडिक्ट किया जाता है, किस तरीके से समझा जाता है कि कहां पर जाने वाला है technical analysis की मदद से। By the way, this is the whole playlist जहां पे हम लोग पूरा technical analysis सीखेंगे from absolute zero to absolute executable strategy. So ये सीखने में आपको अगर इंटरेस्ट है सो मेक श्योर आप ये पूरा वीडियो देखना जो हम हर फ्राइडे को अपलोड करेंगे 9 बजे। बाय द वे, आप अगर मुझे नहीं जानते हो तो मेरा नाम है SIDDHARTH BHANUSHALI and we are on a mission of impacting 1 crore family by 2025। 2025 तक 1 करोड़ फैमिली के पासबुक में एंट्री आना चाहिए ये नॉलेज के थ्रू जो हम हर फ्राइडे को यहाँ पे देते हैं। चलो ग्रेट। सो आज का ये वीडियो में क्या रहने वाला है, फर्स्ट वीडियो में इंडेक्स क्या रहने वाला है वो देखते हैं। सबसे पहले what is technical analysis, technical analysis क्या है, basis of technical analysis. Basis को हिंदी में क्या बोलते हैं, रीजन अंडरनीथ दैट व्हाई, लाइक किस बेस पे pillar, what's the pillar of technical analysis, और even you can say why technical analysis. And then तीसरी चीज we will see the strength and the weaknesses of technical analysis. ये तीन चीजें हम देखेंगे डिटेल में, आराम से, कोई घाई नहीं है मेरे को। एंड I am sure आप नोटबुक और पेन लेकर के बैठे रहोगे बिकॉज ये भुवन बाम या आशीष का वीडियो नहीं है and we are here on a hard core subject to make money. You know, बहुत बार क्या होता है दैट हम कोई कोर्स खरीदते हैं पचास हजार का, लाख रुपए का, पांच लाख रुपए का, तो तब हम नोटबुक और पेन लेके बैठते हैं, अ, नोट्स बनाने के लिए। बट देन बहुत बार यूट्यूब पे जब फ्री में कुछ मिलता है तो हम चलो सुन लेते हैं क्या बोल रहा है बंदा। Uh, so I will recommend you that if you are watching this, अगर आप अपना टाइम इन्वेस्ट कर रहे हो तो पेन और नोटबुक लेकर के बैठना, बिकॉज ये जो पूरा प्लेलिस्ट है आई बिलीव इट्स लाइक पचास से सत्तर हजार, fifty to seventy thousand rupees का ये कंटेंट वर्थ है जो मैं आपको देने वाला हूं अगले छह हफ्ते के अंदर। So with lot of love and respect for you and your family, make sure you write down the notes. Awesome. So what is technical analysis? So पहले मैं बुक की जो डेफिनेशन है उसको मैं पढ़ लेता हूं एंड देन उसे हम ब्रेकअप कर करके समझेंगे। Uh, technical analysis can be defined as an art and science of forecasting future prices based on examining the past price movement. अब इसको आराम आराम से समझते हैं सिंपल भाषा में। बहुत बार ये चार्ट लग के ऐसा लगता है कि कितना डिफिकल्ट रहेगा, इतना सिंपल चीज है जिसका कोई हद नहीं है।
क्या आपको ये व्हाइट बॉक्स है या ग्रीन बॉक्स है वो समझता है? क्या आपको ये रेड बॉक्स है वो समझता है? अगर ये बहुत बड़ा रेड बॉक्स है मतलब बहुत ज्यादा मार्केट नीचे आया। अगर यहाँ पे बहुत बड़ा ग्रीन बॉक्स है इसका मतलब बहुत ज्यादा मार्केट ऊपर गया। सिंपल। एंड अगर आप मुझे नहीं जानते हो तो we are like given the one of the best strategy 44 moving average, जिससे बहुत सारे लोग पैसा बना रहे एंड बहुत सारे कमेंट्स आते हैं हर रोज यूट्यूब पे that thank you Siddharth, love you, ये वो, because people are making money with this simple strategy. So make sure you pay attention. बहुत सिंपल है, आसान है, जो संदीप माहेश्वरी हमेशा बोलते हैं, सो आसान है, पे अटेंशन। Uh, फिर से ब्रेकअप के साथ में technical analysis can be defined as an art and science. See what is art and science? Technical analysis दोनों क्यों है? दोनों इसलिए है because technical analysis can be an art. What is art? Painting is art. और आर्ट क्या है? क्रिकेट खेलना इज आर्ट. और आर्ट क्या है? हम्म, music is art, acting is art. हाँ, so basically technical analysis is depends on person to person कि वो किस तरीके से मैनिफेस्ट करता है अपने ट्रेडिंग को। दैट्स आर्ट, कि कैसे वो करता है। एंड साइंस, जनरली या चीजें या तो आर्ट होती है या तो साइंस होती है, but then technical analysis is both, it's also science. For what science? अगर आप येलो कलर को और रेड कलर को मिक्स करोगे तो क्या बनेगा? ऑरेंज बनेगा, राइट? सो इसी तरीके से technical analysis can be defined as science also. There are few strategies. For example, this is a 44 moving average. अगर आपको नहीं पता है तो कोई बात नहीं, सिर्फ सुन लो, वक्त के साथ में आपको समझ में आएगा। मैं आपको कुछ वीडियो रिकमेंड करूंगा जिससे आपको ये समझ में आएगा। मैं बोल रहा था science. So this is 44 moving average rising. तो आप जितने भी स्टॉक देखोगे राइजिंग मूविंग एवरेज के साथ में, द प्रोबेबिलिटी इज कि आपका उसमें प्रॉफिट होगा। And the moment 44 moving average falling होना शुरू हो गया, स्टॉक और नीचे नीचे आना शुरू हो जाता है, कुछ इस तरीके से। ये निफ्टी का एग्जांपल दिखा देता हूं मैं दो तीन। ये निफ्टी का चार्ट है, इसके बाद में ये लुपिन का चार्ट है, उसके बाद में ये टाटा मोटर का चार्ट है, और उसके बाद में ये टाटा स्टील का चार्ट है। अपने चारों चार्ट में देखा, जब भी स्टॉक राइजिंग है, मूविंग एवरेज जो है वो राइजिंग है, तब स्टॉक ऊपर जा रहा है, जब फॉलिंग है तब स्टॉक नीचे आ रहा है। It's a science, right? Exactly, that's why it's art and science both.
आगे technical analysis can be defined as an art and science of forecasting future price movement. हम क्यों technical analysis यूज करते हैं या हम क्यों ये सारी चीजें देखते हैं to predict the future price movement, कि कौन सा स्टॉक चलेगा, कौन से टाइम पे चलेगा, कितना चलेगा, ये सारी चीजें जो समझ में आती है वो कहां से समझ में आती है? वो समझ में आती है technical analysis नामक चीज से। और ये जो चार्ट है इसको स्टडी करने का पर्पस है ताकि हमको फ्यूचर प्राइसेस समझ आए। ये पक्का समझा यहां तक? कोई हार्ड नहीं सिखा रहा हूं ना मैं। Basically technical analysis, the chart is art and science both for forecasting future price movement based on examining the past price movement. Future पता कैसे चलेगा? By studying the past. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग एक एग्जाम्पल देता हूं जिससे आपको ये पूरा गुत्थी जो है, वो कपिल शर्मा वाली गुत्थी नहीं, जो पूरा जो कॉम्प्लेक्सिटी है वो आपको सिंप्लिसिटी के साथ में समझ में आएगा। ठीक है, सो फॉर एग्जाम्पल आप एक स्टूडेंट को अज्यूम कर लो। एक स्टूडेंट है, लेट्स से उदय। सो ये मेरा दोस्त है उदय, उसको फर्स्ट स्टैंडर्ड में आए 50 परसेंटेज, सेकंड स्टैंडर्ड में आए 55 परसेंटेज, थर्ड स्टैंडर्ड में आए 60 परसेंटेज, फोर्थ स्टैंडर्ड में आए 63, फिफ्थ स्टैंडर्ड में 65, सिक्स स्टैंडर्ड में 70, एट्थ स्टैंडर्ड में 75, नाइन्थ स्टैंडर्ड में 78। अब मुझे बताओ कि जब वो टेंथ में आएगा, एसएससी में आएगा, हमारा प्रिडिक्शन, फॉर एग्जांपल आपको उदय पे पैसा लगाना है, आपको उदय पे पैसा लगाना है, जुआ खेलना है। अगेन जुआ is not a right word, but मैं आपको समझाने के लिए एक एनालॉजी यूज कर रहा हूं। Trading is a hard core business, but then Uday पे तो जुआ ही ऑब्वियसली हमें लगाना है, right? So it's just a prediction. So हमें उस पर अगर प्रिडिक्शन करना, आप क्या प्रिडिक्शन करोगे? उसका फर्स्ट से टेंथ तक का जो रिजल्ट, नाइन्थ तक का जो रिजल्ट है वो हमेशा राइजिंग रहा है। व्हाट्स द प्रोबेबिलिटी, क्या होगा टेंथ में? शायद आप और मैं दोनों बोलेंगे कि he will gain a good marks, because वो इवेंचुअली ग्रो हुआ है अपनी लाइफ में, एग्जाम में, एग्जाम देने में। So the probability is very very high कि वो टेंथ में मे बी 78 के ऊपर मारेगा। यस और नो? पूछ रहा हूं, यस और नो? हाँ, ध्यान यहां पे। सो ऑब्वियसली हम उस पर एक बुलिश बेट लगाएंगे कि उदय को अच्छा मार्क्स आएगा, बिकॉज उसका जो एवरेज रहा वो हमेशा राइजिंग में रहा। यस, एग्जैक्ट इसी तरीके से जब स्टॉक का जो एवरेज है वो राइजिंग में होता है, according to the past price data we assume के फ्यूचर में ये स्टॉक और ऊपर जाएगा। एंड इसी तरीके से कोई स्टॉक होता है जो एक राइजिंग मूड में होता है, जो एक राइजिंग ट्रेंड में होता है, जो स्टैटिस्टिकली नीचे जा रहा होता है, उसे हम अज्यूम करते हैं ऑन द technical analysis के बेस पे कि ये और नीचे जाएगा।
हाँ, समझ में आया पक्का? पूरा ध्यान यहाँ पे। चलो great. So that was about the basic definition of technical analysis. ठीक है, that's why technical analysis works, because it works on not any assumption, it works on the past price data. Yes, so again आप अपनी जिंदगी में भी देखोगे कोई इंसान है जो हमेशा झूठ ही बोलता है, ठीक है, कोई एक्स वाई जेड इंसान है जो हमेशा झूठ ही बोल रहा है, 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 झूठ ही बोल रहा है। एंड एंड देन आप उनको अगर पूछते हो कि और भाई कब मिलोगे, वो बोलता है संडे को मिलूंगा। हम क्या अज्यूम करते हैं, अरे फेंकता है वो, राइट, यस और नो। इसी तरीके से कोई स्टॉक प्राइसेस, कोई येस बैंक है, डीएचएफएल है, सुजलॉन है, डीएलएफ है, जो ऊपर ही नहीं जा रहे हैं, जो हमेशा नीचे ही जाते हैं, नीचे ही जाते हैं, जो एवरेज है वो हमेशा नीचे ही जाता है। हम अज्यूम करते हैं on the basis of technical analysis according to the past price movement कि ये नीचे ही जाएगा। Maybe few people would be thinking Siddharth ऐसे तो आज तक किसी ने technical analysis एक्सप्लेन नहीं किया था। हाँ, ऑसम, चलो ग्रेट। सो आज कुछ सिखा रहा हूं, ध्यान देना। आगे चलूं, ये technical analysis का बेसिक समझ में आ गया आपको पक्का, इसमें कुछ शक सवाल दुख दर्द नहीं है। आगे चलता हूं फिर। आ, चलो great, let me move forward. So what is technical analysis? Technical analysis involves putting stock information like technical analysis involves technical analysis और क्या क्या इन्वॉल्व करता है। Technical analysis involves putting stock information like price and volume on chart. ये मैं आपको बुकिश सिखा रहा हूं, ठीक है। बाय द वे आप मुझे नहीं जानते तो मैं 10 साल से ज्यादा से यही काम कर रहा हूं, दिन रात मेरा यही काम है। We trade with more than 25 crore, 25 crore से ज्यादा से हम लोग ट्रेड करते हैं with, uh, lot of love and respect, because of our family support, because of our friend support, because of our client support, चीजें अच्छी चल रही है। हम्म, सो आई एम नॉट के जो किताब पढ़ के, आ, कुछ बा-, बात करे, एक्सप्लेन करे, बट देन यहाँ पे मुझे एकदम जीरो लेवल से आना था, so I thought why not, uh, bring some words and definitions with me. Anyways, uh, technical analysis involves putting stock information like price and volume on chart. हम कोई भी चार्ट पे एक तो यूज करते हैं प्राइस, ठीक है। सो ये जो बॉक्सेस दिखते हैं आपको green and red, depends on a software. कुछ लाइक मैं पर्सनली जो सॉफ्टवेयर यूज करता हूँ उसमें व्हाइट एंड ब्लैक है, एंड जो आपको फ्री में मिलता है इन्वेस्टिंग डॉट कॉम पे वो ग्रीन एंड रेड है। सो कहीं भी आपको ग्रीन बॉक्सेस दिखते हैं, रेड बॉक्सेस दिखते हैं, इट्स अ technical analysis. तो ये प्राइस है, निफ्टी कहाँ खुला, निफ्टी कहाँ बंद हुआ, वो इससे आपको पता चलता है। कोई पर्टिकुलर स्टॉक है, टाटा स्टील कहाँ खुला कहाँ बंद हुआ, वो इससे पता चलता है। सो ये कैंडल स्टिक हम डिटेल में सीखेंगे, प्राइस हम डिटेल में सीखेंगे। एंड एक तो ये मार्केट से हमें मिलता है रॉ, दूसरी चीज जो हमें मार्केट से रॉ मिलती है वो होता है वॉल्यूम। वॉल्यूम मतलब क्या, आज कितने शेयर्स ट्रेड हुए। आई विल रिपीट, आज कितने शेयर्स ट्रेड हुए, दिस इज वॉल्यूम। सो कोई भी चार्ट पे एक प्राइस होता है और नीचे उसके वॉल्यूम होता है। ये दो चीजें हमें रॉ मिलती है। फॉर एग्जाम्पल ये चार्ट है एंड कोई एक कैंडल है, उसके ऊपर एक कोई बहुत ज्यादा बड़ा वॉल्यूम का बार है, इट मींस उस दिन पे बहुत ज्यादा शेयर्स बाय सेल हुए हैं। ये समझ में आया? Price, volume. अब बोलोगे स्टडी कैसे करना है सर, पता कैसे चलेगा स्टॉक प्राइस कैसे ऊपर जाएगा? अभी तक तो लाइक आई, आई गेस 10 15 20 मिनट का वीडियो हुआ होगा, उसी में आपको लाइक सब कुछ चाहिए कि पैसा बन जाए। आ, ऐसा नहीं होता है, थोड़ा सीखना पड़ेगा, पूरे प्लेलिस्ट को गो थ्रू करना पड़ेगा, मे बी रिपीट देखना पड़ेगा इस प्लेलिस्ट को, ताकि पूरी चीजें समझ में आए कि कैसे अप्लाई करना है इस, अ, नॉलेज को, पजल्स जो है उसको कनेक्ट कैसे करना है, ठीक है। एंड ऑलवेज, और एक इंपॉर्टेंट चीज आगे जाने से पहले जो मैं आपको, uh, बोलना चाहूंगा, that would be this, that the goal is not knowledge, the goal is executable knowledge. Hmm? So knowledge तो आप ले रहे हो, उसको एग्जीक्यूट करना है, बिकॉज हमने बहुत वीडियो देखे हैं, बहुत वीडियो हमने देखे हैं, सिर्फ क्वेश्चन ये है अप्लाई कितना किया, because the business, the secret to business is execution, it's not learning. आज के टाइम पे ये मिथ है, आज जितने वीडियोस और जितने इंस्टाग्राम पे एड्स चलती है और फेसबुक पे एड्स चलती है, learning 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 learning, it's not learning, it's execution. हाँ, सो मेक श्योर ये जो, जो भी आप गाथा मैं बोल रहा हूं और आप लिख रहे हो उसको एग्जीक्यूट करना रे बाबा, सीख के मत रख देना नोटबुक। हाँ, कि सिद्धार्थ ने मस्त सिखाया, मजा आया, इट्स नॉट फॉर मजा। एनीवेज, प्राइस एंड वॉल्यूम पे था मैं। सो बेसिकली ये दो ही चीजें जो है वो रॉ मिलती है, जो, uh, raw is a right word, real मिलती है, इसके अलावा कुछ भी रियल नहीं है। Everything is derived from price and volume. So for example ये टूल मैंने लगाया 44 moving average, it's a derived from the price. मैंने ये टूल लगाया RSI, it's a derived from the price. ये मैंने टूल लगाया कोई वॉल्यूम वाला, it's a derived from the price. Yes, नीचे मैंने और कोई टूल, अ, लगाया, uh, maybe which is derived from the volume. Yes, समझ में आ रहा है? बोर तो नहीं हो रहे हो ना कि सिद्धार्थ क्या इतना टेक्निकल सब्जेक्ट सिखा रहा है? आ, चलो ग्रेट, बट देन, uh, एक लर्निंग एटीट्यूड चाहिए यार। अगर आप वीडियो यहाँ तक देखे हो तो वो लर्निंग एटीट्यूड है एंड बस वही चाहिए, बस इसको अभी एग्जीक्यूट करना है। आगे चलता हूँ मैं। एंड uh, मतलब एक तो है कि प्राइस एंड वॉल्यूम हमने अप्लाई किया चार्ट के ऊपर, दूसरी चीज जो होती है वो है various patterns and indicators in order to forecast the future price movement. एक तो आपको प्राइस वॉल्यूम लगाना होता है एंड पैटर्न्स एंड इंडिकेटर्स लगाने होते हैं। इंडिकेटर्स मैंने आपको ऑलरेडी बोला, moving average, RSI, stochastic, MACD, these are the indicators and oscillators. Sir ये क्या होता है, जल्दी सिखाओ ना सर। आ, सिखाऊँगा, अभी हम basics of technical analysis पे, तो भागो मत मेरे आगे, साथ में रहो। इंडिकेटर्स एंड ऑस्किलेटर्स पे था मैं। सो, एक होता है इंडिकेटर्स और ऑस्किलेटर्स जो मैंने टूल बता। दूसरी चीज होती है टूल्स। टूल्स क्या होता है बेसिकली, अगर आप कोई फिबोनाची यूज करते हो, फिबोनाची पे एक वीडियो बना हुआ है, फैंटास्टिक वीडियो, सो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दूँगा, वॉच दैट। उसके अलावा मे बी आप कोई पैटर्न यूज करते हो। सो, uh, कुछ टाइम पहले मैंने डबल बॉटम पे एक वीडियो बनाया था लंबा, सो इट्स डबल बॉटम प्रॉपर एक पैटर्न है, ट्राइंगल एक प्रॉपर पैटर्न है। सो या तो आप technical analysis में सिर्फ प्राइस यूज करो, दैट्स अ वन मेथड, या तो आप प्राइस एंड वॉल्यूम यूज करो, दैट्स सेकंड मेथड, या तो आप इंडिकेटर्स यूज करो, दैट इज थर्ड मेथड, या तो आप टूल्स यूज करो, या तो आप चार्ट पैटर्न्स यूज करो। ये चीजों से technical analysis बनता है। जो कॉम्प्लेक्सिटी में जाते हैं वो शायद सारी चीजें यूज करते हैं या कॉम्बिनेशन में यूज करते हैं। जो सिंप्लिसिटी में जाते हैं वो एक हाथ दो चीज यूज करते हैं और आराम से पैसा बनाते हैं। मैं अपनी जिंदगी में वो सिंप्लिसिटी वाले कैटेगरी में से आता हूँ, चाहे वो बिजनेस हो, चाहे वो लाइफ हो, चाहे वो ट्रेडिंग हो, चाहे वो खाना हो, चाहे वो अलग-अलग बिजनेसेस हो, अलग-अलग स्ट्रीम्स के। गोल हमेशा ये होना चाहिए कि कैसे सिंपल वे में पैसा बने, भले दो टका कम रिटर्न आएगा, पांच टका कम रिटर्न आएगा, लेकिन सिंपल टू एग्जीक्यूट होना चाहिए। अगर वो सिंपल टू एग्जीक्यूट नहीं है तो तकलीफ है। हम्म, बिजनेस का नियम है, it should be replicable and duplicable. मतलब अगर मैं नहीं हूं तो कोई मेरे टीम मेंबर वो ट्रेड करने चाहिए, अगर बिजनेस में मैं नहीं हूं तो और कोई भी वो करना चाहिए। वैसा सिस्टम एंड प्रोसेसेस सेट करने पड़ते हैं। Same law applies to trading also. You might think Siddharth business का कोचिंग चल रहा है या फिर तो ट्रेडिंग बोल रहा है, but then business, trading is business, और क्या है? सट्टा गैम्बलिंग हॉबी नहीं है।
हॉबी चाहिए तो आइस स्केटिंग सीखो आसपास में, रोज भागने जाओ, जिम जाओ, जो रोज बॉडी बनाओ, that's hobby. This is business. Awesome, चलो ग्रेट। इसके बाद में technical analysis, the time in which technical analysis is applied may range from, मतलब जो technical analysis है, जो चार्ट्स है, वो कौन से कौन से टाइम फ्रेम में यूज हो सकते हैं। The the time frames can be one minute, one minute, हाँ, three minute, five minute, ten minute, fifteen minute, thirty minute. It can be used in sixty minute but I don't recommend, seventy five minute, हाँ। इसके बाद में daily, weekly, monthly, quarterly, yearly and maybe few years, इन सारे टाइम फ्रेम्स में technical analysis यूज किया जाता है एंड आप कर सकते हो। फुल अटेंशन यहां पे, यस और नो, हाँ, पूरा ध्यान इधर। सो बेसिकली इन सारे टाइम फ्रेम्स में technical analysis यूज किया जा सकता है और आप कर सकते हो और पैसे बना सकते हो। अगर आप एक मिनट से 75 मिनट यूज कर रहे हो तो मे बी बहुत ही आपका शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग होगा, आधे घंटे से लेकर के एक दो दिन में आपका ट्रेडिंग खत्म हो जाएगा। अगर आप डेली चार्ट से लेकर मंथली चार्ट तक यूज करते हो तो मे बी एक थोड़ा सा medium term to long term आपके ट्रेड्स चलेंगे और आप मे बी मंथली या उसके ऊपर जाते हो तो एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है सिर्फ technical analysis से। इट्स अ मिथ कि technical analysis से इन्वेस्टमेंट नहीं किया जा सकता है, झूठ है। सो पे अटेंशन, ध्यान यहाँ पे। सो, मैं बोल रहा था ये सारे टाइम फ्रेम्स को यूज करके पैसे बनाए जा सकते हैं। किसी को शॉर्ट टर्म करना है, किसी को मीडियम टर्म करना है, किसी को लॉन्ग टर्म करना है, तो किया जा सकता है। आगे चलूं मैं, हाँ। Then there are basically two methods to analyse stock market. Stock market को एनालिसिस करने के लिए दो मेथड है, कौन से कौन से? Fundamental and technical. You can use fundamental information like financial and non financial aspect of the company. Obviously अगर आपको fundamental analysis करना है तो आपको गवर्नमेंट पॉलिसी देखनी पड़ेगी, इंटरेस्ट रेट देखने पड़ेंगे, कंपनी का जो मोट होता है वो देखना पड़ेगा, कंपनी के कॉम्पिटिटर्स स्टडी करने पड़ेंगे, कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी स्टडी करनी पड़ेगी, बैलेंस शीट स्टडी करनी पड़ेगी, फाइनेंशियल स्टडी करना पड़ेगा, so and many more things. So ये हो गया आपका fundamental analysis. अगर आप और definition, stick to the point, okay, और you can use technical analysis which ignores the fundamental and focuses on only actual price movement. या तो फंडामेंटल करो या तो टेक्निकल करो। फंडामेंटल में मैं, मैंने सारी चीजें आपको बताई, ये करो, या तो टेक्निकल करो which focus is on only actual price movement. This बस भाव कहां था, कहां है और कहां जा सकता है, बस।
So the question is कि हमें क्या करना है। आप मुझे पूछोगे सर कौन सा अच्छा है? दोनों अच्छे हैं। सर कौन सा ज्यादा चलता है? दोनों चलते हैं। आपको कौन सा चलाने आता है, मेरे को ये सवाल है। बहुत बार मेरे को क्वेश्चन आता है Siddharth why 44 why not 50, and I am like दोनों चलते हैं, आपको कौन सा चलाने आता है। सी मारुति और ऑडी दोनों चलती है, आपके पास कौन सी है, आपको कौन सी आती है, ये सवाल है। आप बोलोगे सर दोनों आती है, ठीक है। प्लेन और गाड़ी दोनों चलती है, आपको कौन सी चलानी आती है? बस ये फंडामेंटल एंड टेक्निकल भी वैसा ही है, दोनों चलते हैं, आपको कौन सा चलाने आता है, दोनों अच्छे हैं। द ओनली क्वेश्चन इज आपको क्या जमता है। Make sense? So never be in argument which is better, what is great, both is great. आगे चलूं? चलो ग्रेट। सो अब the basis of technical analysis, और you can say why technical analysis, चार पॉइंट बताऊंगा, very important, make sure you write it down, okay. Number one, this is my favourite one, okay, price discounts everything. Price discounts everything. What does this mean by that? Why technical analysis works? Because price discounts everything. इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब बहुत सिंपल है। Stock market में कौन-कौन ट्रेड करता है? Stock market में एक आ, चाय बेचने वाले इंसान से लेकर के अमित शाह तक हर कोई ट्रेड करते हैं। कभी गूगल करके देखना पोर्टफोलियो ऑफ अमित शाह, सो सब लोग ट्रेड करते हैं, ठीक है। कंपनी का जो कोई भी, for example let's say any XYZ company, वो कंपनी के प्यून से लेकर के वो कंपनी का CEO, MD, CA, managing directors, उनके घर वाले, उनके दोस्त, सब ट्रेड करते हैं। यस और नो? करेक्ट। बड़े से बड़े म्यूचुअल फंड्स, बड़े से बड़े फंड मैनेजर्स, बड़े से बड़े गवर्नमेंट पॉलिसी बनाने वाले पॉलिटिशियंस भी ट्रेड करते हैं। करेक्ट? आप बोलोगे हाँ सिद्धार्थ बात तो सही बोल रहे हैं। करेक्ट। सो बेसिकली जब ये सारे लोग आते हैं और ट्रेड करते हैं stock market में, वो दिखता कहाँ है? वो दिखता है चार्ट पे, because chart is a real market. Nifty अगर ऊपर गया है तो दिखेगा, निफ्टी अगर नीचे आया है तो दिखेगा। इसी तरीके से फॉर एग्जांपल HDFC बैंक है, अगर वो ऊपर जा रहा है तो दिखेगा, बराबर। आप बोलोगे हाँ सिद्धार्थ बात तो फिर से बराबर बोल रहा है तू, बराबर। सो, अगर HDFC बैंक ऊपर जाते हुए दिखेगा, so let's, this is just a example, ठीक है, मैं एक रॉ एग्जांपल दे रहा हूं, it does not mean anything, it's just for educational purpose. So अगर HDFC बैंक ऊपर जा रहा है, सो HDFC बैंक के बारे में जो इंफॉर्मेशन रखते हैं, जो लोगों को इंफॉर्मेशन पता है HDFC बैंक के अंदर का कि ये पॉजिटिव है, मैनेजमेंट पॉजिटिव है, फाइनेंशियल्स पॉजिटिव है, फ्यूचर प्लान्स पॉजिटिव है, गवर्नमेंट पॉलिसी पॉजिटिव है, नंबर्स पॉजिटिव है, बैलेंस शीट पॉजिटिव है, प्रॉफिटेबिलिटी पॉजिटिव है, कैश फ्लो पॉजिटिव है, जिसको ये सब कुछ पता है वो कहां ट्रेड करेगा, वो मार्केट में बाय करेगा कि सेल करेगा? Because everyone know something, right? Government वाले को उसके साइड से पता है HDFC बैंक के लिए पॉजिटिव है, HDFC बैंक का सीए को उसको प-, उसको पता है कि HDFC बैंक के लिए पॉजिटिव है, मैनेजिंग डायरेक्टर्स को उनको पता है कि ये पॉजिटिव है। So everybody knows something, nobody knows everything. I will repeat, golden line, everybody knows something, nobody knows everything. So basically हर किसी को कुछ ना कुछ पता है, वो बेसिस पे जब वो मार्केट में जाता है, ट्रेड करता है, बाय करता है, जिसके वजह से स्टॉक प्राइसेस ऊपर जाते हैं। सो बेसिकली जब ये सारे लोग आते हैं मार्केट में आकर के बाय करते हैं, stock market ऊपर जाता है। बेसिकली technical analysis पे दिखता है कि ये ऊपर जा रहा है। That's why 44 moving average strategy works. That's why our strategies works. By the way, आपको अगर नहीं पता है तो 27 28 नवंबर को इवेंट है। मैं, अ, यहाँ पे टीम को कहूँगा कुछ फोटो डाल दे जिससे आप वो इवेंट में अगर चाहते हो तो आ सको। हाँ, सो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वो ज़रूर देखना। बट उसके पहले भाई ये पूरा वीडियो देखना, ठीक है? मेरे इवेंट के चक्कर में वीडियो को स्किप मत कर देना, फिर लास्ट में फिर से याद करा दूंगा चाहिए तो, नहीं तो मैं भूल गया तो टीम को बोलूंगा फोटो डाल दे। मुद्दे पे आता हूं मैं, कहाँ पे था मैं? HDFC का अकाउंट्स, ओके। HDFC के लोगों को पता है कि स्टॉक ऊपर जाएगा तो वो लोग बाय करते हैं, इसलिए प्राइसेस ऊपर जाते हैं, जो हमें technical analysis में दिखता है। So basically that's why I said price discounts everything. भाव में सब कुछ है। That's why in Gujarati there is a beautiful statement which we use is भाव भगवान छे, भाव भगवान छे, price is supreme. Make sense? भाव भगवान छे, हाँ, प्राइस डिस्काउंट्स एवरीथिंग. प्राइस में सब लोग ट्रेड कर लिए, that's why technical analysis works and that was first point. Second point, price movement are not totally random. Price कहीं भी कुछ भी कभी भी ऊपर नीचे ऊपर नीचे नहीं होते हैं। Price moves in a trend, price moves in a trend. आज शायद बहुत, अ, हमारे जो पुराने व्यूअर्स होंगे, सब्सक्राइबर्स होंगे, उनको ये समझ में आ-, आया होगा that why 44 is such a crazy best system. Best is not a right word because बहुत सारे सिस्टम्स बेस्ट है, but I can say why it's one of the best system is a right vocabulary which I can use.
Price movement are not totally random. Price कहीं भी कुछ भी नहीं जाता है, प्राइस मूव्स इन ट्रेंड। अगर कुछ ऊपर जा रहा है तो वो ऊपर ही जाता है, कोई चीज नीचे आ रहा है तो वो नीचे ही जाता है। शायद लाइफ में भी यही होता है। आपने बहुत लोगों से मिले होंगे, जब वो वो सक्सेसफुल हो रहे तब उनके सारे प्रोजेक्ट्स चलते हैं, सब कुछ चलता है, बट जब ईगो आ जाता है तब failure kicks in and everything goes back to the zero. So it's that trend in life also and in stock market also. भाव भगवान छे। Price is not totally random. If it would be random, then I don't think so it would be possible to make money from stock market or especially technical analysis. Make sense? Price movement are not totally random. It moves in trend. That's why it's easy to trade. अगर कोई स्टॉक ऊपर जा रहा है, our job is to buy. अगर कोई स्टॉक नीचे जा रहा है, our job is to sell. It's as simple as that. Awesome. तीसरा point, what is more important than why? This is one of the craziest question which I get very regularly. What is more important than why? The question is, um, sir Nifty क्यों ऊपर गया? एंड ये आप न्यूज चैनल में भी देखते रहोगे, आज निफ्टी 300 पॉइंट ऊपर क्योंकि ये हो गया, आज 600 पॉइंट नीचे क्योंकि ये हो गया। माय क्वेश्चन इज, अच्छा उनको रियली पता है? पूछ रहा हूं, मतलब उनको रियली पता है जो आर्टिकल्स एंड न्यूज चैनल पे हम देखते हैं? बट ये दिखाया जाता है क्योंकि ऑडियंस को ये सुनना है। मुझसे भी ये काफी बार मिलता है, निफ्टी શું લાગે છે, and I am like Nifty શું લાગે છે ये जान के आपका कितना पैसा बनेगा? निफ्टी आज કેમ નીચે ગયું, निफ्टी आज કેમ ऊपर ગયું, मार्केट કેવું છે? अच्छा सीरियसली निफ्टी શું લાગે છે पूछ के पैसा बनने वाला है? निफ्टी કેમ ऊपर ગયું કેમ नीचे ગયું पूछ के पैसा बनने वाला है? और किसको पता है मेरे को ये बता दो। चलो आज निफ्टी डेढ़ सौ पॉइंट ऊपर है, क्यों ऊपर गया है किसको पता है? अब जिसको पूछते हैं और जिसको खुद को एनालिस्ट दिखाना होता है, they search for a reason. अच्छा आज इसलिए ऊपर गया क्योंकि आज मोदी जी का बर्थडे। बाय द वे मैं जिस दिन ये वीडियो शूट कर रहा हूं उस दिन सच में मोदी जी का बर्थडे है। बट मेरा कहने का मतलब इतना सा है दैट व्हाट कि क्या है मार्केट में, क्या है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है रेदर देन क्यू है, बिकॉज क्यू का आंसर सच तो यही है कि किसी को नहीं पता है। One day I was attending one of the like seminar और event by Ramdev Agarwal ji, and वो एक बहुत ही ब्यूटीफुल लाइन कहते हैं जो अभी तक मेरे जहन में मुझे याद है, दैट ही सेज दैट मेरे कंपनी का शेयर पांच गुना हो गया, क्यों हुआ मुझे नहीं पता है, हमारा उतना ही प्रॉफिटेबिलिटी है, कोई पांच गुने कंपनी का प्रॉफिट्स नहीं हुए हैं, एंड पांच गुना से वापस वही भाव पे आ गया, और क्यों नीचे आया वो भी मुझे नहीं पता है, क्योंकि मेरे कंपनी का प्रॉफिटेबिलिटी उतना ही है। And that's crazy. One of the biggest investor in India don't know of his own company shares gone 5x and वापस back to that price. Why? And हम बोलते हैं निफ्टी क्यों ऊपर गया और नीचे गया। हम्म, ध्यान है यहाँ पे पूरा? Yes, pay attention. So the point is इतना सा, what is more important than why? That's why technical analysis works. And इसके बाद में the last point and the fourth point is history repeat itself. History repeat itself मतलब इतिहास अपने आप में दोहराता है। इसको आप ह्यूमन बीइंग के जैसा कंसिडर कर लो। हम शायद एक सेम रेस्टोरेंट में जाते हैं, अगर मैं माटुंगा के आसपास हूं तो मैं सेम रामाश्रय में जाऊंगा, सेम इडली वड़ा ऑर्डर करूंगा और सेम वही खाऊंगा। यस, अगर मैं घाटकोपर में हूं तो मैं वही खाऊ गली में जाऊंगा और वहीं पे जाके जूस पीऊंगा। मैं अगर विटी के आसपास हूं तो मैं सेम सैंडविच वाले के पास जाऊंगा, विटी स्टेशन के जो सामने है, कैनन के बाजू में, उसी का सैंडविच खाऊंगा। एंड I am sure आप भी ऐसा ही कुछ करते रहोगे। ह्यूमन बिहेवियर इज रिपीटेटिव। हम शायद होटल में जा करके शायद सेम जगह पे बैठना पसंद करते हैं जहां पे हम रेगुलरली बैठते हैं। एग्जैक्ट इसी तरीके से stock market is also repetitive. अगर मार्केट इस पिंक लाइन पे आ करके सपोर्ट लेप के ऊपर जाता है, सो द प्रोबेबिलिटीज के ये बहुत बार होगा। It's not 100 out of 100। Same चीज अगेन ह्यूमन बिहेवियर भी वैसा ही है। अगर मैं घाटकोपर हूं तो शायद मैं 100 में से 100 बार उसी जूस वाले के पास ना जाऊं, 100 में से 70 टाइम्स जाऊं, बट 30 टाइम्स शायद और कुछ ट्राई करूं। अगर मैं विटी हूं तो शायद 70 टाइम्स मैं वही सैंडविच खाऊंगा, but 30 times maybe I will try something new. Yes और no? Exact same stands with technical analysis also. That he, it's a human behavior which is repetitive, repetitive, repetitive. That's why it works. अगर आप चार्ट देखोगे उसमें जब भी कुछ इस तरीके से डबल बॉटम बनता है, the probability of you making money is really high. आप बहुत बार इस तरीके के चार्ट पैटर्न्स देखोगे जो चलेंगे। आप बहुत बार ये, ट्रायंगल देखोगे, जब भी मार्केट ऊपर जाता है ट्रायंगल बनता है, ब्रेकआउट होता है, इट वर्क्स। हम्म, सीखने वाले है हम ये सारी स्ट्रैटेजीज ये प्लेलिस्ट में। हम्म, तो कुछ प्लेलिस्ट चाहते हो इतना डीप में, या तो वो यू-, मतलब, आ, क्या बोलते हैं, यूट्यूब का the golden standard is 20 minute video.
बट देन मुझे लगता है कि यहाँ पे हम पैसा बनाने के लिए बैठे हैं, तो मैं यूट्यूब के 20 मिनट स्टैंडर्ड को फॉलो ना करके आपके बारे में सोचूं वो ज़्यादा बेहतर है। आप लोग क्या बोलते हो, 20 मिनट में वीडियो बंद कर दे या फिर यार you are okay to learn this much deep? हाँ, आई एम एंजॉइंग, लाइक मेरे को नहीं मालूम है कितने लोग अभी तक देखे हैं, कितने लोगों को मज़ा आ रहा है, लेकिन मेरे को मज़ा आ रहा है, ये फिक्स है। हाँ चलो great. So history repeat itself, history repeat itself, that's why technical analysis works. आगे चलूं, बोर तो नहीं हो गए? कमेंट करके ये बता सकते हो कि सर मैंने यहाँ तक देखा, आई डोंट नो कितना मिनट हुआ है, मे बी 40-45 मिनट हुआ रहेगा, आ, कि सर मैं 40 मिनट तक हूँ या ऐसा कुछ। सो एटलीस्ट मालूम तो पड़े मेरे को कि मेरा 40 मिनट तक कितने लोगों ने सुना। So technical analysis four reason, the basis of technical analysis. पहला प्राइस डिस्काउंट्स एवरीथिंग, दूसरा price movement are not totally random, तीसरा what is more important than why, चौथा हिस्ट्री रिपीट इटसेल्फ। आपको इन चारों में से कौन सा बेस्ट लगता है? फॉर मी जो दूसरा है वो मेरा फेवरेट है, price movement are not totally random, price moves in trend, भाव भगवान छे, प्राइस मूव्स इन ट्रेंड। हाँ, आपका वाला कौन सा फेवरेट है ये जरूर बताना मुझे। अब आते हैं हम technical analysis की स्ट्रेंथ पे और वीकनेस पे। हाँ, ग्रेट, बंद कर दे वीडियो कि फिर कंप्लीट कर ले आज का कंटेंट, खत्म कर लेते हैं। चलो आई एम श्योर यहाँ तक देख लिया तो आगे का 10 मिनट भी आप देखोगे और नोट्स बनाओगे। Very important, so make sure you pay attention. आपको पता होना चाहिए वीकनेस क्या है, अगर वीकनेसेस नहीं पता है तो नहीं चलेगा। हाँ, सो फॉर एग्जाम्पल किसी भी रिश्ते को ठीक रखने के लिए या अच्छा मेंटेन करने के लिए सामने वाले की वीकनेसेस एक्सेप्ट करनी पड़ती है। इसी तरीके से technical analysis में से पैसा बनाने के लिए उसकी वीकनेस एक्सेप्ट करनी पड़ेगी, बट एक्सेप्ट करने से पहले पता तो होना चाहिए अपने को। हाँ हाँ, चलो great. Strength of technical analysis, सबसे पहले the first strength is not just for stock. हाँ, so that why technical analysis is such a beautiful tool, because it's not just for stock. ये सिर्फ स्टॉक के लिए नहीं है। Technical analysis works in futures, options, commodity, currency, obviously crypto, इन हर जगह पे technical analysis वर्क करता है। यस, सो, अगर आप ये technical analysis नामक चिड़िया को सीख लेते हो, मैं बहुत बार जो लोग हमारे इवेंट में आते हैं मैं उनको ये बहुत बार बोलता हूँ दैट अगर आप इस चिड़िया को सीख लो, चिड़िया is just a technical analysis नाम की चिड़िया को आप सीख लो तो आप पूरी दुनिया में उड़ सकते हो। आपको अगर यूएस जाके सेटल होना है या आपको पेरिस जाके सेटल होना है या आपको जो दुनिया के जो स्विट्जरलैंड में जाके सेटल होना है, कोई फर्क ही नहीं पड़ता है। Because if you have a laptop, अरे लैपटॉप छोड़ो आज के टाइम पे, if you have a damn phone, you can just watch few charts, maybe you can track one commodity, maybe you can track one piece of chart and you can make money and you make your living. But then हाँ, एक्सपर्ट होना जरूरी है, फास्ट शॉर्टकट नहीं है ये। हाँ, आप बोलोगे कल का कल कुछ जादू हो जाए तो वो मूवी नहीं है ऋतिक वाला जादू वाला कि जादू हो जाएगा। बट हाँ, नॉट जस्ट फॉर स्टॉक, आप दुनिया के किसी भी कोने में जा करके कुछ भी ट्रेड कर सकते हो, दुनिया की कोई भी stock market को ट्रेड कर सकते हो, फिर चाहे वो कोई भी चार्ट हो, Apple, Google, Amazon, doesn't matter. So the biggest strength which I feel is the first point. उसके बाद में the second point is it focuses on price. Technical analysis is not a ज्ञान, it's just a one simple chart, it just focuses on a price जो है। I am not degrading fundamental, I totally respect, मेरे बहुत सारे अच्छे दोस्त हैं जो fundamental analysis करते हैं एंड हम खुद भी वो कई बार करते हैं इन्वेस्ट करने से पहले। हाँ सर, मैं जरा भी उस चीज को ये नहीं कर रहा हूं, दोनों सेम है। But technical analysis focus on price, what is real. तो आपको इतना मेहनत करके डेटा निकालने की जरूरत नहीं पड़ती है जो फंडामेंटल में जरूरत पड़ती है। So it direct focuses on price. Then तीसरा, supply and demand, price action. मतलब कोई भी स्टॉक है अगर वहां पे आप कुछ इस तरीके के जोन्स बना सकते हो। सो, मैं चार्ट मेरी टीम को कहूंगा यहाँ पे ऐड कर दे chart. So for example if you create a zone like this and अब आपको पता है अगर मार्केट यहाँ पे आता है तो वापस ऊपर जाएगा, एंड फिर नेक्स्ट टाइम मार्केट जब आता है वही प्राइस रेंज में, फिर ग्रीन कैंडल बनता है, you buy because you know this is a demand zone and same stands with supply zones also. Make sense? Supply demand basic equilibrium. थोड़ा इकोनॉमिक्स ज्यादा हो गया बट देन ठीक है, आप भावना समझ लो मेरी, मैं क्या बोल रहा हूँ। बेसिकली आप आ, पता कर सकते हो कि मार्केट कहाँ से ऊपर गया था एंड कहाँ से ऊपर जाएगा। That's why I really love technical analysis. Then support resistance, it's वही डिमांड सप्लाई का ही भाई है सपोर्ट रेजिस्टेंस। आपको पता चल सकता है कि कहाँ पे सपोर्ट है और कहाँ पे रेजिस्टेंस है। इसके बाद में This is also great point. Pictorial price history, आप जो प्राइस है उसको आप एक पिक्चर फॉर्मेट में समझ सकते हो कि फ्रॉम 2007 मार्केट कहाँ था, फिर 2008 में क्या हुआ, फिर 2009-10 में क्या हुआ, फिर 11 12 13 में क्या हुआ, फिर 14 में क्या हुआ, फिर 15 में क्या हुआ, फिर 16 में क्या हुआ, फिर 17 18 19 20 में क्या हुआ, एंड फिर वापस 21 में क्या हुआ। ये सारी चीजें पिक्चर फॉर्मेट में आपको समझ में आ सकती है and that is the beauty of chart. Awesome. इसके बाद में historic price, historic volumes and trend, market में कितना वॉल्यूम था, कौन से प्राइस पॉइंट में, ये समझ में आ सकता है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट ट्रेंड समझ में आता है। ये इतना सिंपल चीज है that, uh, most of people will neglect this trend. भाव भगवान छे। एंड उसके बाद relative strength of stock versus index. Again ये बहुत ही थोड़ा सा एक डीपर टॉपिक हो जाएगा, सो मैं यही वीडियो में लास्ट पॉइंट को ज्यादा कवर करना नहीं चाहूंगा, बट then हाँ, स्टॉक कैसा चला उसके सामने इंडेक्स कैसा चला ये समझ में आ सकता है। तो निफ्टी अगर इतना ऊपर चले गया और एसबीआई अगर इतना ऊपर नहीं गया तो वो केस में निफ्टी ज्यादा स्ट्रांग है। बस again I I I can speak for one hour on this topic, but अभी के लिए इतना बस। सो बेसिकली ये जो पॉइंट्स है इसमें से मेरा पर्सनल जो रहेगा that will be the first one, not just for stock. मैं दुनिया में किसी भी कोने में जाकर के कोई भी इंस्ट्रूमेंट को ट्रेड करके पैसा बना सकता हूं। That's the biggest strength in technical analysis for me. And second is it focuses on price, so that's a great thing. अब आते हैं वीकनेसेस पे। This is very important, you have to pay a great deeper attention to this. पूरा ध्यान यहां पे, उदय ध्यान यहां। ऑसम। अब सबसे पहला पॉइंट एनालिस्ट बेस। इसका मतलब क्या होता है? It depends on analyst to analyst, उसे क्या व्यू देना है। फॉर एग्जाम्पल कोई स्टॉक का 44 मूविंग एवरेज राइजिंग है तो मैं बोलूंगा पर्सनली लाइक मेरा Siddharth का व्यू रहेगा कि अच्छा है इसे खरीद सकते, लेकिन कोई होगा जो वहां पे रेजिस्टेंस लाइन मारेगा वो बोलेगा नहीं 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 इसे मत खरीदो। बोथ आर राइट, Siddharth भी सही बोल रहा है, वो एनालिस्ट भी सही बोल रहा है, एब्सोल्यूट 100% वो भी सही बोल रहा है, absolute. So this is the weakness of technical analysis itself, के एनालिस्ट बेस। दूसरा weakness, open for interpretation. Same उसी पॉइंट को कंटिन्यू करते हुए कोई भी चार्ट खोलने के बाद में अगर आपको ज्यादा technical analysis आता है, आपको support resistance, Fibonacci, Elliott wave, time series, fib time, RSI, moving average, price action, chart patterns, ये सारी चीजें आती है। अब ट्रेड करना भाई बहुत पंगा है। To make money it's really tricky, because कुछ इंडिकेटर्स बाय सिग्नल देंगे, कुछ इंडिकेटर्स सेल सिग्नल देंगे।
हाँ बोलोगे अब करूं क्या, it becomes very complex. That's why I always say focus on one tool. एक टूल पे फोकस करना है और पैसा बनाना है, वन टूल। बट कहने का मतलब इतना सा है, इट्स ओपन फॉर इंटरप्रिटेशन। कुछ को बाय, कुछ लोग बाय करेंगे, कुछ लोग सेल करेंगे। That's weakness of technical analysis itself. इसके बाद में टू लेट समटाइम, चलो 44 का ही एग्जाम्पल, अ, लेते हुए, सो कोई स्टॉक, अ, बॉटम में है एंड देन बॉटम से स्टॉक गया, लाइक 100 रुपए पे खड़ा था एंड हमें बाय मिला जाके 120 पे, 20% लेट एंट्री मिला। कोई स्टॉक को मे बी एंट्री आते आते 100 वाला 200 पे जाके बाय मिला, इट्स लेट एंट्री, राइट। कोई भी स्टॉक का मूविंग एवरेज राइजिंग होते होते टाइम लगता है, it's a late entry, so it's too late sometime. कई बार एंट्री लाइक बीच में, आ, मुझे याद है, आ, रिलायंस स्टॉक था, रिलायंस जब चलना शुरू हुआ था वो टाइम में डबल हो गया तब जाके ट्रेड मिला, शायद ट्रिपल हो गया स्टॉक, रिलायंस ट्रिपल हो गया तब जाके एक हाथ सौदा मिला था हमें 44 पे। सो, बहुत बार लेट है technical analysis. इसके बाद में there is always another level, ठीक है। सो, क्या होता है जब भी निफ्टी नीचे आता है, फॉर एग्जांपल निफ्टी, अ, अपना कोविड क्रैश 2020 में नीचे आया था, वो टाइम पे जो टारगेट्स थे नीचे वाले वो हमेशा there is always another level. जब 7,500 आ गया तभी भी टारगेट थे 5,000 के, जब 7,500 आ गया तभी भी जो टारगेट्स थे निफ्टी के वो 5,000 के थे। So there is always another level, there is always another level. So हमेशा ये तकलीफ होता है कि अगर कोई सपोर्ट ब्रेक किया तो और एक सपोर्ट है, और एक सपोर्ट है, और एक सपोर्ट है। आप समझ रहे हो राइट मैं क्या बोल रहा हूं? So that's weakness of technical analysis. And then there are too many tools and indicators. हाँ, this is again one more big disadvantage of technical analysis, that RSI, MACD, stochastic, Elliott wave, Fibonacci, moving average, moving average के अंदर itself simple moving average, exponential moving average and और दो चार टाइप्स के मूविंग एवरेज। उसके बाद में 10 का एवरेज, 20 का average, double moving average, 44 moving average, 50 moving average, 100 moving average, 200 moving average and इस तरीके से कई सारी मूविंग एवरेजेस है। हाँ, यूज क्या करने का? So that's a weakness. Hmm, so आप बोलोगे Siddharth सोल्यूशन क्या है? ये जो तू कैंडल स्टिक बोला इसको स्टडी क्या कहां करना है, ओपन क्या होता है, क्लोज क्या होता है, ट्रेंड क्या होता है, तो 44 बोल रहा है वो क्या होता है, ट्रायंगल क्या होता है, डबल बॉटम क्या होता है, ये सारी चीजों के साथ पैसा कैसे बनेगा उसके ही ऊपर ये पूरी की पूरी प्लेलिस्ट है।
With lot of love and respect for you and your family, I am super happy and pumped to shoot this. मुझे बड़ा मज़ा आया है आज। मेक श्योर अगर आपको 27-28 नवंबर वाले इवेंट में आना है तो उसका रजिस्ट्रेशन 30 सितंबर को बंद होगा, और अगर आप ये 30 सितंबर के बाद में वीडियो देख रहे हो तो अप्रैल में इवेंट होगा, which gonna be the like 25,000 people के साथ में इवेंट करेंगे अप्रैल वाला। ऑसम, चलो ग्रेट। सो इसके अलावा अगर आपको 27-28 वाले इवेंट में आना है तो आप ये वीडियो देखना, uh, साढ़े सात हज़ार लोग ये इवेंट में आएंगे और उसमें से आप नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक देना, देख लेना, चेक कर लेना है तो सीट्स अवेलेबल होंगी तो लिंक, लिंक होगा, लिंक नहीं है तो सीट्स अवेलेबल नहीं है। और आप अगर 30 सितंबर के बाद में ये वीडियो देख रहे हो तो अप्रैल वाले इवेंट का लिंक होगा, ठीक है। सो आप ये वीडियो देखना, इसमें सारी डिटेल्स है। And awesome, I am super happy and pumped to record this video and give this to India because I know this is the thing जिससे solutions निकल सकते हैं, जिससे पैसा बन सकता है। एंड आपके मन में अगर ये सवाल है कि Siddharth ये क्यों सीक्रेट्स अपने इस तरीके से ओपनली दे रहा है, सो उसका एक सिंपल सा आंसर है, stock market is a समंदर, सी, इट्स अ ओशन। एंड उसमें से आप अगर एक बकेट या बल्दी भर के लेके जाओगे तो उसमें से मेरा पानी कम नहीं होगा, क्योंकि मेरे पास भी एक बकेट है, एक बल्दी है, मैं भी चार बल्दी लेकर के आऊंगा, चार बल्दी से समंदर का पानी खाली नहीं होता है एंड मेरे बकेट में से आप पानी नहीं ले रहे हो। That's why I am able to give this openly. चलो great, I am super happy and pumped. I will meet you next Friday uh, with the chart and the technical analysis and proper candlestick, open, high, low, close, uh, और भी support resistance वगैरह के साथ में। Till that time, be disciplined, because discipline is one of the most important thing to make money in stock market.